rahulgandhi की भारत जोड़ो यात्रा करनाल जिले में प्रवेश कर चुकी है और इस वक्त हम खड़े हैं मधुबन में और आप देख सकते हैं ये सर्कल कबड्डी महाकुंभ यहाँ पर होगा और rahulgandhi कबड्डी का मैच यहाँ पर देखेंगे, जहाँ पर पंजाब और Haryana दोनों राज्यों से खिलाड़ी पहुँचे हुए हैं। पुलिस के भी यहाँ पर जो कड़े बंदोबस्त जरूर किए गए हैं सुरक्षा के और यहाँ पर तैयारियाँ लगभग पूरी कर ली गई हैं। आप देख सकते हैं चारों तरफ rahulgandhi और बाकी नेताओं के पोस्टर लगाए गए हैं और यहाँ पर ये स्टेडियम बनाया गया है कबड्डी का एक यहाँ पर ये मंच है। आप देख सकते हैं मंच पर rahulgandhi और बाकी नेताओं के बैठने की व्यवस्था की गई है और इसी ग्राउंड पर दोपहर के बाद जब rahulgandhi लंच के बाद अपनी यात्रा की शुरुआत दोबारा से करेंगे तो यहां पर कबड्डी का मैच होगा। Haryana और पंजाब के खिलाड़ी कबड्डी करते हुए नजर आएंगे। आम पब्लिक और कार्यकर्ताओं के बैठने की भी व्यवस्था यहां पर की गई है और जिस यात्रा को लेकर rahulgandhi आगे बढ़ रहे हैं तो कार्यकर्ताओं में एक उत्साह भी देखने को मिल रहा है। यात्रा कोहंड से चली है, उसके बाद घरोंडा पहुंची है और उसके बाद rahulgandhi प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। उसके बाद यात्रा दोपहर को जब दोबारा से शुरू होगी तो यहाँ पर कबड्डी का मैच देखा जाएगा। उसके बाद यात्रा करनाल शहर में प्रवेश करेगी और शाम के समय NDRI चौक पर rahulgandhi की भारत जोड़ो यात्रा का समापन हो जाएगा और रात का जो विश्राम है वो नेशनल हाईवे पर झिलमिल ढाबे के पास rahulgandhi करते हुए नजर आ सकते हैं। Surya Samachar के लिए करनाल से हिमांशु नारंग।